Hello friends, welcome back our YouTube channel technical player. Friends, आज की वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूं कि UPI ID क्या होती है। दरअसल काफ़ी ज़्यादा यूजर्स को ये नहीं पता होता कि UPI ID क्या होती है, ये कैसे काम करती है और इसका मेन मकसद क्या है। ठीक है, हमारे जो दैनिक जीवन की लाइफ है इसका मतलब मतलब क्या है, UPI ID क्यों चाहती है हमें। ठीक है, हम कोई भी हमें ये बोलता है कि आपकी UPI ID क्या है, ठीक है, UPI ID को आप चेंज कैसे कर सकते हैं, ठीक है, UPI ID किस किस में काम आती है, और जो फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे, ठीक है, और जो अमेज़ोन पे, जितने भी यहाँ पर जितने भी प्लेटफार्म है ना, तो उन पर हर प्रकार की एक UPI ID होती है। तो UPI ID कैसे बनती है, क्या होती है, किस लिए काम आती है, और काफ़ी ज़्यादा इसके क्वेश्चन है जो आज की वीडियो में आपको पूरा कवर करूंगा, स्टार्ट से लेकर एंड तक आपको वीडियो को वॉच करना है। चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब, अपना कोई भी क्वेश्चन मुझे पूछ सकते हो इंस्टाग्राम। तो चलिए बिना किसी देर वीडियो को शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम ये जान लेते हैं कि UPI ID होती क्या है। देखिए फ्रेंड्स, जब भी आप कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करते हो जो आप मतलब ऑनलाइन पेमेंट जिसे क्यू आर कोड कहते हैं, ठीक है, स्कैनर कोड, आप किसी भी शॉप पे जाते हो तो आप उसका स्कैन कोड करते हो तो आप पेमेंट भेज सकते हो। ठीक है, तो UPI ID का इसमें मेन मकसद क्या है, फ़ोन पे, पेटीएम, गूगल पे, अमेज़ोन पे, ठीक है, और भी काफ़ी ज़्यादा ऐसी ऐप हैं जो ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में मदद करती हैं। तो UPI ID होती क्या है, हमको ये नहीं पता होता अक्सर। हम ये कह देते कि हाँ हमें फ़ोन पे चलाना आता है, हमें गूगल पे चलाना आता है, हमें यहाँ पर पेटीएम और जो भी अमेज़ोन पे जितने भी है ना हमें सब चलाना आता है, लेकिन उनको ही ये नहीं पता कि UPI ID होती क्या है, चेंज कैसे करते हैं, काम कैसे आती है। सबसे पहले तो जान लेते हैं कि UPI ID होती क्या है। देखिए फ्रेंड्स, UPI ID मान लीजिए आप अपनी बैंक में आपका अकाउंट है, ठीक है, किसी भी शाखा में आपका खाता खुल रखा है, ओके। अब आपके खाते को मोबाइल नंबर से लिंक करना होता है, आधार कार्ड से, पैन कार्ड से, दोनों से लिंक करना होता है। तो लिंक करने से क्या होगा, आपके टेन डिजिट के जो मोबाइल नंबर है, जो आपके पर्सनल मोबाइल नंबर है, वो आपको लिंक करने होते हैं। ठीक है, ये तो हो गया, ओके। अब देखिए UPI ID का इसमें ही मेन मकसद है। अब आप बार बार ये कह रहे हैं कि भैया बोल रहे हैं कि UPI ID होती क्या है, ठीक है, होती क्या है, तो आप समझिए, इस बात को समझिए आप। यू आपका कोई भी बैंक अकाउंट है उसमें आपने लिंक किया नंबर, टेन डिजिट का आपका मोबाइल नंबर है। अब आप पेटीएम है, फ़ोन पे, गूगल पे, कुछ भी हो, ठीक है, तो आप फ़ोन पे में करते हैं, ठीक है, तो फ़ोन पे में आप चेक करना, अगर आप फ़ोन पे यूज़ करते हो तो आपको अच्छी तरह से आता है तो तो आप यूज़ करना, यहाँ पर आप देख भी रहे हैं, ठीक है।
My U P I I D. तो जैसे आप सर्च करोगे तो आपके जो मोबाइल नंबर है टेन डिजिट के और लास्ट में क्या होगा, at the rate Y B L, at the rate A X L, ठीक है। और ऐसे ही आपको पेटीएम में, ऐसे ही आपको गूगल पे में और ऐसे ही आपको अमेजोन पे में, इन सब में आपको लास्ट में at the rate Y B L, at the rate A X L, at the rate Paytm. मान लीजिए अगर आपकी पेटीएम की UPI ID है तो फिर क्या कैसे लगेगा आपको पता, तो आप चेक कर सकते हो, तो ठीक है। लेकिन अगर आपके मोबाइल नंबर है, मान लीजिए आपके मोबाइल नंबर यहाँ पे कुछ भी है, ठीक है, टेन डिजिट के स्टार्टिंग में लिखे और फिर एट the rate Paytm, ठीक है, तो ये होती है UPI ID, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, अब आपको मैं ये बात बता देता हूँ UPI ID होती क्या है, आपने समझ ली, ठीक है। अब ध्यान देने की भाई UPI ID को आप चेंज कैसे करोगे, ठीक है, वो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। सो इस वीडियो को आपको प्यार देना है खूब अच्छे से। अगर इस वीडियो को आपको अच्छे से शेयर करना है, वीडियो को लाइक करना है, बड़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। तो चलिए मिलेंगे आपको अगली नेक्स्ट और टेक मजेदार वीडियो के साथ। तब तक ध्यान रखिए अपना। जय हिंद, वंदे मातरम।